नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel GK tracker पे। देखिए फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे जो हमारी एक सीरीज़ है जीके रिवीजन सीरीज़, जिसमें हम पूरे जीके के Previous Year Questions को यहाँ पर टॉपिक वाइज कवर कर रहे हैं। सबसे पहले हमने संविधान को शुरू किया है। इसमें हम संविधान के जो पेपर में पूछे गए प्रश्न हैं अलग-अलग परीक्षाओं में, उनको यहाँ पर देखते हैं। लास्ट वीडियो में हमने अनुसूचियों से पूछे जाने वाले प्रश्नों को देखा जो पेपर में आ चुके हैं। उससे पहले हमने संविधान के भाग को कवर किए थे, संविधान के जो भाग हैं 22 भाग, उनसे कैसे प्रश्न बनते हैं। आज के वीडियो में हम संविधान की प्रस्तावना को लेकर के अभी तक जितने आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछे गए हैं उनको यहाँ पर कवर करेंगे। साथ में हम यहाँ पर ना सिर्फ क्वेश्चन आंसर को कवर करते हैं, बल्कि आप जानते हैं हम एक्स्ट्रा फैक्ट को भी कवर करते हुए चलते हैं। मैं आपको पूरा क्वेश्चन एक्सप्लेन करते हुए चलता हूं, जिससे आपकी जो प्रैक्टिस है और जो रिवीजन है साथ-साथ में चलता रहे। ये हमारा इस सीरीज का छठा पार्ट है। अगर आपने इस सीरीज के प्रीवियस पार्ट्स को नहीं देखा है, आप उनको प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज के वीडियो को शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है हमारा, भारतीय गणतंत्र की 26 जनवरी 1950 को सही संवैधानिक वस्तु स्थिति क्या थी जब संविधान लागू किया गया था? यह क्वेश्चन बहुत अच्छा क्वेश्चन है। इसमें देखिए पूछ क्या रहा है, इसमें आपको यह पूछ रहा है कि जो हमारा संविधान है उसकी जो प्रस्तावना है 26 जनवरी 1950 को, उसमें किस क्रम में क्या लाइन लिखी गई है। ठीक है, 26 जनवरी 1950 की बात हो रही है। राइट आंसर है ऑप्शन सी, संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न लोकतंत्रात्मक गणराज्य। ठीक है, ये हमारी जो प्रस्तावना है उसमें ये लाइन लिखी गई थी जब हमारा संविधान लागू हुआ था। वर्तमान की बात करें तो वर्तमान में हमारे संविधान में संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी धर्मनिरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य लिखा गया है। लेकिन कब का पूछा है? 26 जनवरी का। ये सारी जो चीजें थी इनको बाद में जोड़ा गया था। ठीक है, तो पहले का आंसर है ऑप्शन सी। नेक्स्ट है, 26 जनवरी 1950 को भारत की वास्तविक संवैधानिक स्थिति क्या थी? अब देखिए ये वाला क्वेश्चन कब पूछा गया? 2008-9 में, और यही वाला क्वेश्चन वही क्वेश्चन है, रिपीट हुआ आईएएस प्री में 2021 में। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हो सकता है अब ये आपको Uttarakhand में भी देखने को मिले। इसका आंसर भी वही होगा, ये वर्तमान में लिखा है, लेकिन 26 जनवरी को हमारे संविधान में क्या लिखा गया था? ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। पंथ निरपेक्ष भी बाद में जोड़ा गया था। ठीक है, तो संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न लोकतंत्रात्मक गणराज्य लिखा गया है। वर्तमान में ये लिखा गया है संविधान की प्रस्तावना में, जब लागू हुआ तब ये लिखा गया था, क्योंकि आप जानते हैं जो यहां पर ये समाजवादी शब्द है, पंथ निरपेक्ष शब्द है, ये बाद में जोड़े गए थे 1976 में। ठीक है, नेक्स्ट है, भारत के संविधान के निर्माताओं का मत निम्नलिखित में से किसमें प्रतिबिंबित होता है? तो हमारे संविधान बनाने वालों का जो मत था, जो उनका एक कह सकते हैं कि विजन था, वो किसमें दिखाई देता है? वो हमें उद्देशिका में दिखाई देता है। ऑप्शन ए हमारा सही आंसर होगा। ठीक है, नेक्स्ट है, भारत के संविधान की प्रस्तावना में कितने प्रकार के न्याय, स्वतंत्रता, समानता और भ्रातृत्व का उसी क्रम में उल्लेख किया गया है? तो हमारे संविधान में कितने प्रकार के न्याय के बारे में बताया गया है? तीन प्रकार के न्याय। स्वतंत्रताओं के बारे में कितनी बताया गया है? तो पांच प्रकार की स्वतंत्रता। समानता की है दो प्रकार की समानता और भ्रातृत्व है एक प्रकार का। तो इस क्रम में इनका उल्लेख किया गया है। Three five two one, option A इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में भारत को किस रूप में घोषित किया गया है? तो भारत के संविधान की प्रस्तावना में भारत को एक सार्वभौम, समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष, प्रजातांत्रिक गणराज्य के रूप में घोषित किया गया है। ठीक है, यह वर्तमान की बात हो रही थी, तो ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। ठीक है, निम्न शब्दों पर विचार करें। अब देखिए, ऐसा क्वेश्चन भी आपसे बनता है कि ये जो शब्द हमारे प्रस्तावना में यूज किए गए हैं, इनका सही क्रम क्या है? तो सही क्रम क्या है? सबसे पहले आता है सार्वभौमिक, ठीक है, इसके बाद आता है समाजवादी, इसके बाद आता है धर्मनिरपेक्ष और फिर आता है प्रजातांत्रिक। तो ऑप्शन ए हमारा सही आंसर यहां पर होगा। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में समाजवादी शब्द किस संशोधन के तहत जोड़ा गया था? हमारी प्रस्तावना के अंदर समाजवादी शब्द को बयालीसवें संशोधन के तहत जोड़ा गया। यह क्वेश्चन बहुत बार पेपर में पूछा गया है। ठीक है, कब जोड़ा था? बयालीसवें संविधान संशोधन के तहत। यह संविधान संशोधन 1976 में हुआ था। इसके तहत संविधान में समाजवादी शब्द जोड़ा गया, इसके अलावा पंथ निरपेक्ष शब्द जोड़ा गया और अखंडता शब्द यहां पर जोड़ा गया था। ठीक है, नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा बयालीसवें संविधान संशोधन के माध्यम से भारत के संविधान की प्रस्तावना में जोड़ा गया था? तो कौन सा शब्द था? तो अभी हमने ऊपर देखा समाजवाद और पंथ निरपेक्ष। ऑप्शन सी हमारा सही आंसर होगा। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में धर्मनिरपेक्ष और समाजवादी शब्द कब जोड़े गए? देखिए, कहीं पर आपको धर्मनिरपेक्ष देखने को मिलता है, कहीं पर पंथ निरपेक्ष देखने को मिलता है। प्रॉपर शब्द पंथ निरपेक्ष है, लेकिन अगर ये ना हो तो आप इसको भी ले सकते हैं। ठीक है, इन दोनों को जोड़ा गया था, जैसा हमने देखा बयालीसवें संशोधन के तहत 1976 में। जैसे मैंने कहा बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा गया। देखिए अलग-अलग तरीके से एक ही क्वेश्चन पूछा जा रहा है। ये 17 में भी आया, 8 में भी आया।
निम्नलिखित में से कौन भारत को धर्मनिरपेक्ष राज्य वर्णित करता है? तो भारत एक धर्मनिरपेक्ष देश है, ये कौन बताता है? ये बताती है हमारे संविधान की प्रस्तावना। ठीक है, ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शब्द सन 1975 में भारतीय संविधान की प्रस्तावना में सम्मिलित नहीं था? इनडायरेक्टली आपसे वही पूछ रहा है कि छिहत्तर में कौन-कौन से शब्द जोड़े गए। तो 75 में कौन शामिल नहीं था? तो अखंडता शब्द शामिल नहीं था। ऑप्शन डी हमारा यहां पर सही आंसर होगा। मैंने आपको बोला तीन शब्द जोड़े गए थे, समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और अखंडता। वैसे हमारे संविधान की प्रस्तावना में जब लागू हुआ तो एकता शब्द था उसमें, उसी को चेंज करके एकता और अखंडता कर दिया। ठीक है, तो अखंडता शब्द जोड़ा गया था 1976 में, ये 75 में नहीं था। निम्नलिखित शब्दों में से कौन से शब्द बयालीसवें संवैधानिक संशोधन द्वारा प्रस्तावना में जोड़े गए? फिर से वही प्रश्न है, कौन कौन से जोड़े गए थे? देखिए, समाजवाद शब्द जोड़ा गया था और पंथ निरपेक्ष जोड़ा गया था, बस यही दो इसके सही आंसर हैं, ये गलत हैं। ठीक है, नेक्स्ट है, संविधान की उद्देशिका के संबंध में निम्न कथनों पर विचार करिए और दिए गए कूट की सहायता से बताइए इनमें से कौन सा सही है। ये क्वेश्चन बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इसमें आपके गलत करने के चांसेस बहुत ज्यादा हैं। चलिए इनके जो स्टेटमेंट्स दिए हैं उनको पढ़ते हैं। पहला स्टेटमेंट दिया है कि पंडित नेहरू द्वारा प्रस्तुत ऑब्जेक्टिव प्रस्ताव अंतगोत्वा उद्देशिका बना। तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। पंडित नेहरू ने 13 दिसंबर 1946 को संविधान सभा के सामने एक उद्देश्य प्रस्ताव रखा था। वो उद्देश्य प्रस्ताव 22 जनवरी 1947 को पारित हुआ और बाद में यही जाकर हमारे संविधान की प्रस्तावना बना था। ठीक है, दूसरा स्टेटमेंट है कि इसकी प्रकृति न्याय योग्य नहीं है। किसकी प्रकृति? प्रस्तावना की प्रकृति। तो ये स्टेटमेंट भी बिल्कुल यहां पर सही है। जो हमारे संविधान की प्रस्तावना है ये न्याय योग्य नहीं है, इसका मतलब ये है कि यह न्यायालय के द्वारा प्रवर्तनीय नहीं है, इसको लागू नहीं किया जा सकता। जैसे मौलिक अधिकार हैं, अगर किसी के मौलिक अधिकारों का हनन होता है तो वो कोर्ट में जा सकता है, वहां से उसको लागू करवाया जा सकता है, उनको आप न्यायालय में लेकर जा सकते हैं। प्रस्तावना एक इसका जो मेन पॉइंट है वो यही है कि इसे लागू नहीं किया जा सकता, ये न्यायालय में प्रवर्तनीय नहीं है। जैसे नीति निदेशक तत्व, नीति निदेशक तत्व भी न्यायालय में प्रवर्तनीय नहीं है, वो राज्य के ऊपर डिपेंड करता है वो आपको कितने अधिकार देना चाहता है। ठीक है, तो यही यहां पर इसका मतलब है। तीसरा पॉइंट है इसका संशोधन नहीं हो सकता, तो ये वाला स्टेटमेंट गलत है। प्रस्तावना में संशोधन हो सकता है, बस शर्त यह है कि उसकी जो मूल संरचना है वो बदलनी नहीं चाहिए। और एक बार संशोधन हो चुका है प्रस्तावना में 1976 में बयालीसवां संशोधन, ये भी बनता है। कितनी बार संशोधन हुआ है प्रस्तावना के अंदर? एक बार 1976 में हुआ था। तो तीसरा वाला स्टेटमेंट गलत है।
चौथा पॉइंट है, संविधान के विशिष्ट प्रावधानों को यह रद्द नहीं कर सकता। तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। जो हमारे संविधान की प्रस्तावना है वो हमारे संविधान के अंदर के जो विशिष्ट प्रावधान हैं उनको रद्द नहीं कर सकता है। हाँ, उनकी वो उनको एक्सप्लेन कर सकता है, उनकी व्याख्या कर सकता है प्रस्तावना, लेकिन रद्द नहीं कर सकता। तो केवल ये वाला स्टेटमेंट गलत है, बाकी तीन आपके सही हैं। उम्मीद करता हूं सारी चीज आपकी क्लियर यहां पर हो गई होंगी। तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी, ठीक है। नेक्स्ट है, संविधान की प्रस्तावना का विधिक स्वरूप क्या है? तो ऊपर मैंने आपको इसे समझाया, जो विधिक स्वरूप है प्रस्तावना का वो ये है कि इसे लागू नहीं किया जा सकता, ये न्यायालय के द्वारा प्रवर्तनीय नहीं है, ठीक है। इसे आपको याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए कब पूछा गया है, 2019 में, और यहां पर कब पूछा गया था, 2009 में, ठीक है। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान की उद्देशिका में संशोधन किया गया था। उद्देशिका यानी प्रस्तावना, इसमें संशोधन किया गया था बयालीसवें संशोधन के तहत, ठीक है, ऑप्शन सी। समाजवादी शब्द उद्देशिका में कब जोड़ा गया? तो वही क्वेश्चन है, वो तीन शब्द कब जोड़े गए? बयालीसवें संविधान के तहत। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में समाजवादी शब्द किस संशोधन के द्वारा लाया गया? फिर से वही प्रश्न है, समाजवादी शब्द आपके बयालीसवें संशोधन के तहत आया 1976 में। 26 नवंबर 1949 को अंगीकृत भारतीय संविधान की प्रस्तावना में शब्द सम्मिलित नहीं थे। तो कौन से शब्द सम्मिलित नहीं थे जब हमारा संविधान अंगीकृत किया गया था 26 नवंबर को? देखिए, समाजवादी शब्द 1976 में जोड़ा, पंथ निरपेक्ष 1976 में जोड़ा, अखंडता शब्द ये भी 1976 में जोड़ा गया था। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? जो शुरुआत के तीन शब्द हैं ये शामिल नहीं थे, गणराज्य पहले भी शामिल था, ठीक है। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में पंथ निरपेक्ष शब्द कब जोड़ा गया? देखिए वही प्रश्न है, वही तीन शब्द कब जोड़े गए, और देखिए कितने पेपरों में ये पूछा गया है, एक ही प्रश्न है, कब जोड़ा गया था? बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा। भारत के संविधान के आमुख का लक्ष्य उसके सभी नागरिकों के लिए सुनिश्चित करना है। आमुख का लक्ष्य यानी कि प्रस्तावना का लक्ष्य क्या है? सामाजिक तथा आर्थिक न्याय देना, ये उसका लक्ष्य है। विचार और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता देना नागरिकों को, अवसर की समानता देना, व्यक्ति की प्रतिष्ठा देना, ये सारे यहाँ पर उसके मेन लक्ष्य हैं। तो उपयुक्त यहाँ पर सभी आंसर इसके होंगे, ठीक है, सभी चारों लक्ष्य हैं। नीचे दो कथन दिए गए हैं जिनमें से एक कथन को ए और दूसरे को कारण आर कहा गया है। तो चलिए कथन को पढ़ते हैं पहले।
भारत एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी धर्मनिरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य है, तो ये कथन है, ठीक है। अब इसके पीछे कारण क्या दिया है? इसे बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 के द्वारा संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न लोकतांत्रिक गणराज्य के स्थान पर प्रतिस्थापित किया गया था। तो ये कथन भी सही है और कारण भी सही है, ठीक है। जो ये लाइन यहां पर लिखी गई है ये बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा इसने इस लाइन को रिप्लेस किया था, तो कथन भी सही है और कारण भी सही है, ठीक है, ऑप्शन ए। भारत में लौकिक सार्वभौमिकता है क्योंकि संविधान की प्रस्तावना प्रारंभ होती है। तो भारत के अंदर लौकिक सार्वभौमिकता है क्योंकि संविधान की जो प्रस्तावना है ये शुरू होती है हम भारत के लोग शब्दों से, ठीक है। सार्वभौमिकता का अर्थ होता है कि जो जनता है वही यहाँ पर सर्वशक्तिमान है, और हम पढ़ते भी हैं कि हमारे संविधान का जो मेन सोर्स है पावर का वो क्या है, भारत की जनता, ठीक है। तो ऑप्शन डी इसका सही आंसर है। हम भारत के लोग शब्दों का प्रयोग भारतीय संविधान में कहां पर किया गया है? तो इसका प्रयोग किया गया है संविधान की प्रस्तावना में, ऑप्शन डी। सभी व्यक्ति पूर्णतः और समान रूप से मानव हैं, यह सिद्धांत जाना जाता है। ये कह रहा है, इसका मतलब यह है जो आपसे यहां पर पूछा जा रहा है कि सभी व्यक्ति पूर्णतः और समान रूप से मानव है, यानी कि सभी यहां पर समान हैं। ये सिद्धांत क्या कहलाता है? तो इस सिद्धांत को हम सार्वभौमिकता के नाम से जानते हैं। ऑप्शन ए हमारा सही आंसर होगा। इसका मतलब यह है इस इस सिद्धांत के अनुसार कि व्यक्तियों को उनके मानव अधिकार समान रूप से बिना किसी भेदभाव के यहां पर दिए गए हैं, ठीक है। भारत के संदर्भ में निम्न में से कौन धर्मनिरपेक्ष का शब्द का सही अर्थ है? तो सही भाव क्या है धर्मनिरपेक्ष शब्द का? राइट आंसर है भारत में राज्य का कोई धर्म नहीं है। यहां पर कोई भी जो राज्य सरकारें हैं या जो हमारा देश है किसी भी एक धर्म को फॉलो नहीं करता है, सभी धर्मों को समान रूप से सम्मान यहां पर दिया जाता है, ठीक है। तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द भारतीय संविधान की प्रस्तावना में उल्लेखित नहीं है? हमारे संविधान में संप्रभुता लिखा है, लोकतंत्रात्मक लिखा है, पंथ निरपेक्ष लिखा है, संघीय शब्द का इस्तेमाल प्रस्तावना में नहीं किया गया है, ठीक है। और हमारे संविधान में भी भारत को भी संघीय शब्द नहीं बोला गया है, भारत को राज्यों का संघ बोला गया है, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द भारत के संविधान की उद्देशिका में नहीं है? तो उद्देशिका में देखिए वही तीन शब्द हैं और उन्हीं से प्रश्न बन रहे हैं। समाजवादी भी है, पंथ निरपेक्ष भी है, प्रभुता संपन्न भी है। लोक कल्याण शब्द का इस्तेमाल प्रस्तावना में नहीं किया गया है।
भारतीय संविधान की प्रस्तावना में निम्नलिखित में से किस स्वतंत्रता का वर्णन नहीं किया गया है? तो कौन सी स्वतंत्रता नहीं दी गई है? देखिए, हमारे संविधान की प्रस्तावना के अंदर पांच प्रकार की स्वतंत्रता है। कौन-कौन सी? विचार की स्वतंत्रता, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता यानी विचार प्रकट करने की स्वतंत्रता, विश्वास की स्वतंत्रता, इसके अलावा ये तीन हो गई, इसके अलावा चौथी है धर्म की स्वतंत्रता और पांचवी है उपासना की स्वतंत्रता। तो आर्थिक स्वतंत्रता संविधान का प्रस्तावना नहीं देती है, आर्थिक न्याय की बात वहां पर करी गई है। ठीक है, नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन भारतीय संविधान की प्रस्तावना में उल्लेखित नहीं है? अब न्याय आ गया यहां पर। कितने प्रकार के न्याय हैं हमारे संविधान की प्रस्तावना में? तीन। एक है सामाजिक न्याय, एक है आर्थिक न्याय, एक है राजनैतिक न्याय। धार्मिक न्याय की बात नहीं कही गई है। संविधान की प्रस्तावना के बारे में कौन सा कथन यहां पर सही है? तो चलिए सही स्टेटमेंट को ढूंढते हैं। पहला स्टेटमेंट है, समाजवादी धर्मनिरपेक्ष शब्द 1950 में लागू संविधान का अंग नहीं थे। तो ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है क्योंकि इनको 1976 में जोड़ा गया था। दूसरा स्टेटमेंट है, इन शब्दों को 1977 में जोड़ा गया, गलत है, 1976 में जोड़ा गया। इन शब्दों को 1985 में जोड़ा गया, ये भी गलत है। उक्त शब्द संविधान की प्रस्तावना का अंग नहीं है, ये भी गलत है। प्रस्तावना में शामिल है लेकिन शुरुआत में नहीं थे। ठीक है, भारतीय संविधान का कौन सा भाग संविधान की आत्मा कहलाता है? और देखिए कितनी बार ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है, यहां पर आप देख सकते हैं। भारतीय संविधान की आत्मा कहलाता है उसकी प्रस्तावना। ऑप्शन डी हमारा सही आंसर यहां पर होगा। अब इस प्रश्न को दो तरीके से आपसे पूछा जाता है। एक तो डायरेक्ट यही प्रश्न पूछेगा और Uttarakhand में भी ये क्वेश्चन पूछा गया है कि संविधान की आत्मा किसको कहते हैं। अगर किसी व्यक्ति का नाम नहीं लेता है तो आप इसका आंसर करेंगे उद्देशिका। ठीक है, लेकिन अगर नाम लेकर पूछे कि भीमराव अंबेडकर ने किस भाग को संविधान की आत्मा कहा था, तो उन्होंने संवैधानिक उपचारों के अधिकार को संविधान का हृदय और आत्मा बोला था। तो जनरल में पूछेगा उद्देशिका, और अगर बी आर अंबेडकर का नाम लेकर पूछेगा तो संवैधानिक उपचारों का अधिकार, जो अनुच्छेद 32 है। ठीक है, आर्टिकल 32 को कहा था उन्होंने संविधान की आत्मा। इसी के तहत सुप्रीम कोर्ट रिट जारी करता है। ठीक है, नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसने भारतीय संविधान की प्रस्तावना को हमारे संप्रभु प्रजातांत्रिक गणतंत्र की जन्म कुंडली कहा था? सिंपल भाषा में बात करें, प्रस्तावना को जन्म पत्री किसने बोला था? ये बोला था के एम मुंशी ने। ठीक है, इनका पूरा नाम था कन्हैयालाल माणिकलाल मुंशी। इन्होंने प्रस्तावना को इसकी जन्म पत्री कहा था।
संविधान को एक पवित्र दस्तावेज किसने कहा था? तो संविधान को एक पवित्र दस्तावेज ये कहा था भीमराव अंबेडकर ने। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। किस वाद के फैसले में सर्वोच्च न्यायालय ने सर्वप्रथम घोषित किया कि उद्देशिका संविधान का हिस्सा नहीं है? देखिए, पहले सुप्रीम कोर्ट ने प्रस्तावना को संविधान का भाग नहीं माना, यह हुआ था बेरुबारी केस में। ऑप्शन ए हमारा सही आंसर होगा। इस केस का निर्णय सुप्रीम कोर्ट ने 1960 में दिया और यह माना गया इसमें कि जो प्रस्तावना है ये संविधान का अंग नहीं है। इसके बाद आता है केशवानंद भारती केस, जिसका निर्णय सुप्रीम कोर्ट ने 1973 में दिया और केशवानंद के केस में सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि प्रस्तावना जो है वो संविधान का भाग है। ठीक है, तो किसमें माना था? बेरुबारी केस में। किसमें नहीं माना था? बेरुबारी केस में। और किसमें उसे संविधान का भाग माना? तो केशवानंद भारती केस में। दोनों याद करने हैं, दोनों इंपॉर्टेंट हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित विवादों में से किसमें सर्वोच्च न्यायालय ने प्रस्तावना को भारतीय संविधान की मौलिक संरचना का भाग स्वीकार किया? तो वही प्रश्न है, किसमें किया था? केशवानंद भारती विवाद में। ठीक है, नेक्स्ट है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में जिन आदर्शों एवं उद्देश्यों की रूपरेखा दी गई है उनकी व्याख्या कहां पर की गई है? तो हमारे संविधान की प्रस्तावना में जो आदर्श और उद्देश्य रखे गए हैं कि नागरिकों के लिए क्या-क्या अधिकार होंगे, कैसा हम अपने देश को बनाना चाहते हैं, वो सारे जो हमें दिखाई देते हैं उद्देश्य और आदर्श कहाँ पर दिखाई देते हैं, तो वो हमें मूल अधिकार, राज्य के नीति निर्देशक तत्व और मौलिक कर्तव्यों में दिखाई देते हैं। तो ऑप्शन सी इसका सही आंसर है। निम्नलिखित में से कौन एक भारतीय संविधान के उद्देश्यों को प्रतिबिंबित करता है? यानी हमारे संविधान का मेन उद्देश्य क्या है, ये कहां दर्शाया गया है? तो ये प्रस्तावना में दर्शाया गया है। और ऊपर प्रश्न ये था कि प्रस्तावना में दर्शाए गए जो हमारे वहां पर उद्देश्य हैं वो कहां दिखाई देते हैं, ठीक है, तो वो हमारे मौलिक कर्तव्यों में, मूल अधिकारों में वहां पर दिखते हैं। लेकिन अगर ऐसे पूछे कि पूरे संविधान का उद्देश्य क्या है, वो कहां दिखाई देता है, तो वो प्रस्तावना में दिखाई देता है। ठीक है, भारत के संविधान की उद्देशिका में कितने प्रकार के न्याय की व्यवस्था करी गई है? रिपीटेड प्रश्न है, ऊपर कर चुके हैं। तो तीन प्रकार के न्याय की व्यवस्था करी गई है, सामाजिक न्याय, आर्थिक न्याय, राजनैतिक न्याय। ठीक है, चलिए, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में इसके सभी नागरिकों को कौन सा न्याय प्रदान करने की व्यवस्था करी गई है? अब जो ऊपर हमने देखा ये 2016 में पूछा गया, ये वाला प्रश्न भी वही प्रश्न है, बस थोड़ा सा उसने लैंग्वेज घुमा दी, ये 2021 में पूछा गया। ठीक है, कौन से अधिकार दिए गए हैं न्याय यहां पर? तो तीन न्याय हैं, सामाजिक, आर्थिक और राजनैतिक। तो ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा, भारत के संविधान के उद्देश्यों में से एक के रूप में आर्थिक न्याय का किस में उपबंध किया गया है? तो आर्थिक न्याय के बारे में हमें जानकारी या इसके बारे में जो प्रावधान किया गया है वो कहाँ पर किया गया है, तो ये उद्देशिका के साथ-साथ राज्य के नीति निदेशक तत्वों में भी किया गया है। हमारी प्रस्तावना में तो है ही, साथ में राज्य के नीति निदेशक तत्वों में भी है। नेक्स्ट है हमारा, भारत के संविधान की उद्देशिका में क्या है? तो भारत के संविधान की उद्देशिका की अगर हम बात करें तो ये संविधान का भाग है, किंतु इसके अन्य भागों से स्वतंत्र होकर इसका कोई भी विधिक रूप यहाँ पर नहीं है। इसका पूरा ये है, ठीक है। यानी जो मैंने आपको ऊपर समझाया कि प्रस्तावना हमारे संविधान का भाग है, इसमें संशोधन भी किया जा सकता है, बस इसकी मूल संरचना में परिवर्तन नहीं होना चाहिए। लेकिन अगर हम प्रस्तावना को संविधान से अलग करके देखें तो इसका कोई विधिक रूप नहीं है, इसे लागू नहीं किया जा सकता है, न्यायालय में ये परिवर्तनीय नहीं है। तो इसे आपको याद करना है। तो फ्रेंड्स, ये था हमारा जीके रिवीजन सीरीज का आज हमने भाग छः यहाँ पे कवर किया। इसमें हमने प्रस्तावना से जुड़े हुए जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पेपर में पूछे जा चुके हैं उनको यहाँ पर कवर किया। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें। अगर आप चैनल पर नए आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं। Thank you friends.